आपको पदाना चाहेंगे भारती प्रवासी सम्मिलन की दूसरे दिन जब प्रदानमंठी नरेंद्र मोधी को सुनने के लिए बड़े उत्सुक है प्रवासी भारती है ऐसे में झो है खराब मौसम की वज़ह से दिल्ली से उड़ान नहीं भर पाएं हैं प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी वैसे आपको बता दें दिल्ली में लगातार कडाके की सर्दी पढ़ रही है मौसम विभाग ने औरेंज अलर्ट भी जारी किया हुआ है ऐसे में प्रधान मंत्री जो नरधारित समय पर वहां दिल्ली से उडान भरने वाले थे उसमें तकरी अब तकरीबन चार से साड़े चार घंटे इंदौर में बिताने का उसमें थोड़ी सी तबदीली हुई है और एक घंटा अब इसमें एड-on हो गया है यानि कि अब दस पच्पन पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी इंदौर की सर्जमी पर अपना कदम रखेंगे और उस सुरक्षा के चाक चौबन इंतजामात किये गए हैं और पूरी तरह से जो है चप्पे चप्पे पर सुरक्षा निगरानी को बढ़ा दिया गया है आपको बता दें सुरक्षा की वज़े से कुछ प्रवासी भारती महमानों को प्रवेश लेने में भी दिक्कत आ रही है कई ऐसे नराजगी भी जाहिर की है लेकिन सुरक्षा इंतजामों का हवाला देते हुए जो है उन्हें फिलहाल रोक दिया गया है पूरी तरह से अब कंवेंशन सेंटर जो है वो SPG ने ब्लॉक कर दिया है प्रवेश अब पूरी तरह से इस कंवेंशन सेंटर में प्रतिबंदि में किस तरह से विश्वस्नियता की बात यहां पर प्रधान मंतरी रखते हैं यह देखना बहुत लाजमी होगा लेकिन बड़ी खबर MP News के दर्शकों के लिए जिसे आप MP Podcast के जरीए सुन पा रहे हैं और MP News TV के जरीए जिस बड़ी खबर को आप देख पा रहे हैं कि एक घं 30 से जो है इन दौर पहुंचेंगे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी बड़ी खबर MP News TV पर